हे दोस्तों टौफा फिंदी चनल पर आपका स्वागत है मेरा नाम है साहिद और आज किसी वीडियो में हम बात करने वाले हैं विकरम की अपकामिंग मुवीज के बारे में जो 2021 और 22 में रिलीज होगी विकरम की लगभग 5 फिलमे आने वाली हैं जिसमें से दो फिलमें historical drama फिलम है एक इक action डामा फिलम है और एक spy फिलम है मतलब की विकरम आने वाले टाइम कई अलग-अलग लुक में नजर आएंगे तो आज हम उन्हीं फिल्मों के बारे में बात करेंगे तो चलिए जानते हैं विकरम के अपकामिंग मुवीज के बारे में जो 2021 और 22 में रिलीज होगी तो अगर आपको भी ऐसे इंटरस्टी मुड़ी देखना पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में उस घंटी को भी दमाए ताकि नए वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुँचे नमबर पांच कोबरा कोबरा एक सूपर नेचरो थिल्ले फिलिम है जिसे अजय गरना मुथु डारेक कर रहे हैं डारेक कर रहे हैं मतलब कि फिलिम की सूटिंग अभी चालू है इस फिलिम में विकरम के साथ सिरिधी सेटी और मसहूर किरिकेटर इर्फान पठान भी नज़र आएंगे इर्फान की ये पहली फिलिम होगी जहां से वो फिल्मी दुनिया में कदम रख रहे हैं वहीं स्रिधी की ये पहली तामिली फिल्म होगी कोबरा के फिर्स लुक से इतना तो साफ है कि विकरम साथ अलग-अलग लुक में नज़र आएंगे आई फिलिम में उन्होंने चार डिफरेंट रूर प्ले किये थे जहां उनके लोक और एक्टिंग को काफी सराहा गया था तो इस बार तो वो साथ डिफरेंट रूर प्ले कर रहे हैं तो अब देखते हैं कि इस बार पब्लिक उन्हें कितना पसंद करती है फिल्म की release date अभी confirm नहीं है लेकि इतना तो confirm है कि ये फिल्म 2021 में ही release होगी नमबर चार दुरवा नच्चित्रम ये फिल्म 2017 में release होने वाली थी मतलब कि 3 साल पहले लेकिन टेक्निकल इसुज के कारण फिल्म की release date हटते गई और अब 2021 भी आने वाला है हाला कि अभी भी फिलिम की रिलीज डेट कन्फर्म नहीं है लेकिन अब जब इतना टाइम गुजर गया है तो यह आप मान के चलिए कि अगर ये फिलिम 2021 में नहीं रिलीज होती है तो 2022 में तो जरूर रिलीज होगी इस फिलिम में विक्राफ हमें एक स्पाइक रोल में नजर आएंगे टीजर देखकर तो यहीं लगता है कि फिलिम को काफी बड़े स्केल पर सूट किया गया है जिसमें एक्सन है, थ्रिल है और सस्पेंस भी है पर फिलिम की स्टोरी क्या होगी अभी कुछ नहीं कह सकते फिलिम के लिए सबसे अहम बात है इसकी रिलीज डेट जो हर कोई जाना चाहता है कन्फरम तो नहीं है लेकि 2022 में ही देखने को मिलेगी और अगर कुछ अपडेट आता है तो हम तो आपको बताते ही रहेंगे अपकमिंग हिस्टोरिकल ड्रामा फिलिम महावीर करना को आरेस विमल डारे करेंगे फिलिम में विकराम करना का रोल प्ले करेंगे और सुरेश गोपी करना के सबसे अच्छे दोस्त दुर्योधन का रोल प्ले करेंगे फिल्म का बजट 300 करोड है मतलब कि फिल्म को काफी बड़े स्केल पर सूट किया जाएगा और वैसे भी जब महा भारत की टाइम की फिल्म है तो जाहिर है कि VFX, वीजोर्स और सिनुमेटोग्राफी पर काफी ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा और कॉस्चूम जो कि इस फिल्म की जान होगी तो इन सब बातों को देखें तो जाहिर है कि 300 करोड तो लगेंगे ही फिल्म की सुटिंग चालू है जिसे 2021 में खदम किया जाएगा और रिलीज डेट तो ये फिल्म साथ 2021 एंड या तो 2022 में ही देखने को मिलेगी नमबर दो पॉनें सल्वन एमजे रामा चंदरन के इस ड्रीम प्रोजेक पॉनें सल्वन को अब मानी रत्रम और विकरम पूरा करने जा रहे हैं 1958 में रामा चंदरन ने एनाउंस किया था कि वो पॉनें सल्वन पर फिल्म बनाने जा रहे हैं जिसको वो खुद डारे करेंगे और उसमें एक्टिंग भी वो खुद ही करेंगे लेकिन एक एक्सिलेंट की वज़ा से उनका ये सपना पूरा नहीं हुआ जिसके बाद मानी रत्रम ने इस पर फिल्म बनाने की बात कही 1994 से 2019 तक फिल्म में कलाकारों को लेकर कई बड़े बदलाव किये गए पर अब फिल्म की कास्ट को कर दिया गया है विक्रम, कार्ती, जैमरवी, एसुरा राय बच्चन, अमिताब बच्चन, तृषा, विक्रम परभू, जैराम, एसुरा रक्षमी, सोभिता दुलिपाल के इलावा और भी कई बड़े कडाकार हमें इस फिल्म में नज़र आएंगे ये फिल्म 2021 या दो 22 में रिलीज होगी विक्रम की साथवी फिल्म कनफर्म तो नहीं है लेकिन रूमर बहुत ही तगड़ा है इतना की आप 99% मान के चलें कि विक्रम की साथवी फिल्म कार्तिक सुबाराज के साथ ही होगी मीड़ा रिपोर्ट की माने तो कार्तिक अपनी अगली फिल्म में विक्रम को कास्ट करने वाले हैं यह गैंगस्टर ड्रामा फिल्म होगी इसमें उनके साथ यानि विक्रम के साथ उनके बेटे धुरुवा विक्रम भी नज़र आएंगे विक्रम के पास अभी चार फिल्मे हैं जिसमें से कोबरा की सुटिंग खतम होने वाली है वहीं धुरुआन अचितरम की सुटिंग भी लगबग कम्पलीट है और रही बाद महावीर करना और पॉनिन सलवन की तो उसकी भी सुटिंग चालू है जो कि नेक्स येर में खतम हो जाएगी तो इस बीच या तो कार्तिक सार एक और फिल्म करेंगे या फिर थोड़ा सा वेट करेंगे जब तक विक्रम अपनी फिल्मों को कम्पलीट ना करें ये हमें आगे पता चलेगा तो दोस्तों ये थी विक्रम की कुछ आने वाली फिल्मे इन फिल्मों में से चार फिल्में तो कन्फर्म है और रही बात एक फिल्म की तो वो भी बहुत ही जल्द कन्फर्म हो जाएगी तो आप इन फिल्मों में से किस फिल्म के लिए सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हैं हमें कमेड में जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें अपनी दोस्तों के साथ भी फेस्बॉक और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल न भूलें धन्यवाद